नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा बारह की आरोह पुस्तक के गद्य खंड से धर्मवीर भारती जी का पाठ काले मेघा पानी दे पढ़ें। महान गद्य लेखक एवं उच्च कोटि के पत्रकार डॉक्टर धर्मवीर भारती जी का जन्म 25 दिसंबर सन 1926 को इलाहाबाद में हुआ था। उन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से हिंदी में एमए और पीएचडी की उपाधियाँ प्राप्त की। उन्होंने कई वर्षों तक वहीं से प्रकाशित होने वाले साप्ताहिक पत्र संगम का संपादन किया। सन उन्नीस सौ उनसठ में वे मुंबई से प्रकाशित होने वाले हिंदी के प्रसिद्ध साप्ताहिक पत्र धर्मयुग के संपादक बने। सन 1972 में धर्मवीर भारती जी को भारत सरकार ने पद्मश्री की उपाधि से विभूषित किया। 4 सितंबर सन उन्नीस सौ सत्तानवे को उनका निधन हो गया। भारती जी के लगभग 20 ग्रंथ प्रकाशित हुए। कनुप्रिया, सात गीत वर्ष, बंद गली का आखिरी मकान, सूरज का सातवां घोड़ा, गुनाहों का देवता, अंधा युग, पश्यंती, कहनी अनकहनी, मानव मूल्य और साहित्य, ठेले पर हिमालय आदि उल्लेखनीय हैं। भारती जी की भाषा तत्सम, शब्द प्रधान, गंभीर एवं साहित्यिक है। उन्होंने भावात्मक, समीक्षात्मक, चित्रात्मक, वर्णात्मक, व्यंग्यात्मक आदि शैलियों का प्रयोग किया है। इस पाठ के लेखक धर्मवीर भारती ने लोक में प्रचलित विश्वास तथा विज्ञान के द्वंद्व को मिश्रित किया है। शिक्षित समाज विश्वास और विज्ञान के बीच में तालमेल का अभाव देखता है। इस पाठ में लेखक और उनकी जीजी क्रमशः शिक्षा और विश्वास के प्रतीक हैं। लेखक विज्ञान को मानने वाला है, लेकिन समाज के रीति रिवाजों को भी महत्व देता है। लेखक का मानना है कि जिन चुनौतियों का हल विज्ञान नहीं निकाल पाता, उसका भी हल समाज ढूँढने का प्रयास करता है। प्रस्तुत संस्मरण में लेखक का मानना है कि विज्ञान का अपना तर्क है और विश्वास का अपना सामर्थ्य। इसमें कौन कितना सार्थक है, यह प्रश्न पढ़े लिखे समाज को उद्वेलित करता है। इसी संदर्भ में लेखक ने इस प्रसंग को रचा है। संस्मरण विधा की एक रचना है। आषाढ़ के महीने में जब पखवाड़े भर बारिश नहीं होती तो किशोरावस्था वाले लड़कों की इंदर सेना घर घर जाकर पानी मांगती है। गंगा मैया की जय का जयकारा लगाते ये लड़के कविता गाते हैं। काले मेघा पानी दे, गगरी फूटी बैल प्यासा, पानी दे गुड़ घानी दे, काले मेघा पानी दे। पानी की कमी होते हुए भी महिलाएँ उन पर सहेज कर रखा हुआ पानी डाल देती हैं। पानी डालने के बाद फिर कीचड़ में लेटते ये इन लड़कों के हाथ, पैर, पेट, बदन, मुख सब मिट्टी से लिपट जाते हैं। इनके इसी रूप को देख करके कुछ लोगों ने इन्हें मेंढक मंडली का नाम दिया। बारिश न होने के कारण तालाब सूख जाते हैं, घरों के कुएँ भी पानी नहीं रहता। ऐसे में गांव-गांव में पानी के बिना कोहराम मच जाता है। बारिश न होने के कारण लोग इसकी प्रार्थना करते हुए पूजा पाठ भी करते हैं। पशु पक्षी प्यासे मरने लगते हैं और यदि इतने पर भी वर्षा नहीं होती तो इंद्र सेना बादलों से पानी मांगने के लिए निकल पड़ती है। ऐसे में लेखक सोचता है कि जब पानी की घर घर में इतनी कमी है तो महिलाओं द्वारा इंद्र सेना पर पानी डालकर अपना अंधविश्वास ही प्रदर्शित करती है। लेखक आर्य समाजी होने के साथ ही कुमार सुधार सभा का उपमंत्री भी था, इसलिए उसमें समाज को सुधारने का जोश भी है। अंधविश्वासों के विरुद्ध उसके पास सबल तर्क हैं। वह सभी रीति रिवाजों, पूजा अनुष्ठानों को अंधविश्वास मानता है। वह इन सबको पूर्णतः समाप्त देखना चाहता है। यह समाज में फैले दकियानूसी विचारों को जड़ से उखाड़ना चाहता है। लेखक की एक जीजी थी, जिनकी उम्र लेखक की माँ की उम्र से भी अधिक थी। वह लेखक को बहुत लाड प्यार करती थी। रिश्ते में वह उसकी कुछ नहीं लगती थी। को जीजी मान सम्मान देती थी। लेखक उनको अंधविश्वास कहता था। लेखक भी सभी त्योहारों तथा पूजा अनुष्ठानों में उनकी मदद करता था। लेखक जीजी के तर्कों के सामने निरुत्तर हो जाता था। लेखक ने जीजी के कहने पर इंद्र सेना पे पानी नहीं फेंका। जीजी के आग्रह करने के बाद भी लेखक ने न तो पानी फेंका और न ही जीजी के लड्डू मठरी खाए। कुछ समय तक उसने जीजी से बात तक नहीं की। जीजी अपनी बात को सही साबित करने के लिए अनेक तर्क देती। पानी की यह बर्बादी नहीं, यह पानी का अर्घ्य है। यदि कुछ पाना है तो पहले कुछ देना होता है। दान को सबसे महान कहा गया है। दान के लिए त्याग करना पड़ता है। अभाव की स्थिति में भी किया गया दान ही सच्चा त्याग होता है। सूखे में हमारे द्वारा फेंका गया पानी ही पानी की बुआई है। हम बीज को बोकर पानी देते हैं एवं काले बादलों से पानी मांगते हैं। पहले खुद दो तो देवता तुम्हें चौगुना और दुगुना करके लौटाएँगे। उनका यह भी कहना था कि एक व्यक्ति का आचरण ही सबका आचरण बनता है। पाठ के अंत में यह बताया गया है कि लेखक पचास वर्ष के बाद यह सोचता है कि हम देश के लिए करते क्या हैं। राजनीतिक स्वतंत्रता मिलने के बाद भी हमें अपने देश के संस्कारों की समझ अभी तक नहीं आई है। हमारी स्थिति मांगने की तो हर समय बनी रहती है, किंतु त्याग करने से हम पीछे छूट जाते हैं। लेखक कहता है कि आज आदमी स्वार्थी हो गया है। वे बातें लेखक के मन को कचोटती हैं। हम चारों ओर फैल रहे भ्रष्टाचार को लेकर बातें करते हैं, लेकिन कभी यह नहीं सोचते कि कहीं हम भी तो भ्रष्टाचार के शिकार नहीं बन रहे हैं। यदि हम सोचें तो एक स्तर पर हम सभी हम उसी भ्रष्टाचार के अंग बने हुए पाते हैं। काले मेघा दल के दल उमड़ते हैं, पानी झमाझम बरसता है, पर गगरी फूटी की फूटी रह जाती है। बैल प्यासे के प्यासे रह जाते हैं। आखिर कब बदलेगी यह स्थिति? लेखक इन्हीं सब प्रश्नों में अपने आप को घिरा हुआ पाता है। इस पाठ से यह निष्कर्ष निकालना बड़ा कठिन है कि विज्ञान का सत्य बड़ा है या सहज प्रेम का रस, या दोनों। धन्यवाद बच्चों, उम्मीद है आपको यह पाठ समझ आया हो।